बॉलिवुड अक्ट्रसेज अक्सर अपनी कैट फाइट की वज़े से सुर्ख्यों में रहती हैं चाहे वो रिलेशन्शिप को लेकर हो या फिर फिल्म को लेकर कैट फाइट का सिलसिला चलता ही रहता है ऐसा ही कुछ काफी समय से हो रहा है दिपिका पादुकोन और प्रियंका चोपड़ा के बीच और इस कारण दिपिका को एक बर फिर सफाई देनी पड़ी है आपको बता दें कि बॉलिवुड के बाद अब हॉलिवुड में दिपिका और प्रियंका नाम कमा रही है विन डीजल के साथ दिपिका की फिल्म ट्रिपल एक्स रिलीज हो चुकी है और प्रियंका की बे वॉच आने वाली है दोनों के बीच जबरदस्ट कॉम्पिटिशन को देखते हुए अकसर उनके बीच कैट फाइट की खबरें उड़ाई जाती है अमेरिका से मुंबई लोटी दिपिका पादुकोंड से जब प्रियंका को लेकर कैट फाइट के बारे में पूछा गया तो उन्होंने इसे फ़नी बताते हुए कहा कि वो और प्रियंका कुछ अलग हासिल करना चाते हैं और उनकी मंजिले भी अलग-अलग हैं ऐसे में हमारी तुलना करना सही नहीं है दिपिका ने इस मौके पर बताया कि हॉलिवड में उनकी फिल्म को और उनके रोल को काफी पसंद किया गया है और इससे वे काफी खुश हैं दरसल दिपिका और प्रियंका के बीच फिल्म बाजीरो मस्तानी के दोरान कुछ अन्मन की खबरे आई थी जो पर्सनल से जादा प्रोफेशनल थी हाला कि दोनोंने समय समय पर इस बात को स्वीकार किया है कि उनकी राहें जुदा हैं इसलिए आपसी लड़ाई का कोई सवाल ही नहीं उठता